दोस्तों, अगर आप भी मध्य प्रदेश में सोयाबीन की इस नवीनतम किस्म को लगाते हैं तो आपका जो उत्पादन है वो डबल हो जाएगा। मात्र 91 दिनों में यह किस्म पककर तैयार हो जाती है। यह किस्म प्रतिकूल मौसम की वजह से उत्पन्न होने वाली परिस्थितियों के कारण सोयाबीन की खेती को करने में जो कठिनाइयां आ रही हैं, सोयाबीन की फसल में फैलने वाले रोग एवं कम वर्षा के कारण सोयाबीन की जो पैदावार है वो प्रभावित होती जा रही है, जिसके चलते हमारे जो किसान भाई हैं उनकी आय भी प्रभावित हो रही है। कृषि वैज्ञानिकों ने किसानों की इन्हीं समस्याओं को ध्यान में रखते हुए अब सोयाबीन की एक ऐसी किस्म ईजाद की है जो कम वर्षा में भी अच्छा उत्पादन देगी। मौसम की अनियमितता के कारण अब सोयाबीन की परिपक्वता अवधि कम होने के कारण बाद में यदि पानी नहीं गिरता है तो भी अच्छी पैदावार होगी। वहीं दूसरी ओर रोग प्रतिरोधक क्षमता होने के कारण सोयाबीन की फसल सुरक्षित रहेगी। कृषि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित ऐसी ही एक NRC प्रजाति की किस्म के बारे में इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। यह किस्म कम समय में पकती है एवं इसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बहुत ही अच्छी है। सोयाबीन की इस किस्म के बारे में हम इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल दांगी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel MP किसान पुत्र में। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी लाते रहेंगे। तो दोस्तों, चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम आपको उस किस्म के बारे में जानकारी देते हैं। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सोयाबीन की NRC 150 किस्म के बारे में। इंदौर के सोयाबीन अनुसंधान केंद्र में अखिल भारतीय सामिद्य सोयाबीन अनुसंधान परियोजना की बैठक के बाद सोयाबीन की ऐसी किस्म का चयन किया गया है जो मालवा क्षेत्र की मौसम परिस्थिति के अनुकूल अच्छी पैदावार दे सकती है। बैठक में सोयाबीन अनुसंधान केंद्र में ही विकसित सोयाबीन की किस्म NRC 150 किस्म के उपयोग की अनुशंसा पहचान समिति ने की है। इसकी विशेषता यह है कि यह मात्र 91 दिनों में परिपक्व होकर तैयार हो जाती है। यह सोयागंध के लिए जिम्मेदार लाइपोक्सीजिनेज 2 एंजाइम से मुक्त है एवं यह रोग प्रतिरोधी भी है। दोस्तों, सोयाबीन की किस्म NRC 150 गंध रहित है। सोयाबीन की प्राकृतिक गंध पसंद नहीं आने के कारण कई लोग इससे बने खाद्य उत्पादों का इस्तेमाल करने से परहेज करते हैं, लेकिन इंदौर के भारतीय सोयाबीन अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों ने इसका तोड़ निकालते हुए सोयाबीन की अनचाही गंध से मुक्त किस्म को विकसित करने में कामयाबी हासिल की है। आपको बता दें कि अखिल भारतीय सामिद्य सोयाबीन अनुसंधान परियोजना की इंदौर में हाल ही में संपन्न 52वीं वार्षिक सामूहिक बैठक के दौरान सोयाबीन की उन्नत किस्म NRC 150 की खेती की सिफारिश वैज्ञानिकों ने की है। IISR वैज्ञानिकों की वर्षों की मेहनत के बाद अनुसंधान में विकसित यह किस्म सोयाबीन की प्राकृतिक गंध के लिए जिम्मेदार लाइपोक्सीजिनेज 2 एंजाइम से मुक्त है, यानी इससे बनने वाले सोया दूध, सोया पनीर, सोया टोफू आदि उत्पादों में यह गंध नहीं आएगी। अब बात करते हैं कि हम NRC 150 soybean की किस्म को कौन कौन से क्षेत्रों के लिए ये उपयुक्त है, कौन कौन से क्षेत्रों में हम इसको लगा सकते हैं। तो इसे हम मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र का विदर्भ और मराठवाड़ा क्षेत्र इत्यादि में आप इसको लगा सकते हैं। और साथ ही इस किस्म की उत्पादन क्षमता भी अन्य किस्मों की तुलना में अच्छी है। तो दोस्तों, आपको NRC 150 किस्म कैसे लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और रोज़ाना ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।